दोस्तों, अक्सर हमें ये सुनने में आता है कि हर व्यक्ति का ये कॉमन प्रॉब्लम है कि हमारा digestion सिस्टम ठीक नहीं है, आज पचा नहीं, गैस हो रहा है, इत्यादि इत्यादि तरह तरह के प्रॉब्लम्स digestion से रिलेटेड आपको सुनने में आएगा। तो दोस्तों, मैं आज ऐसे पांच आसन लेकर के आया हूं जो कि यदि आप प्रतिदिन करें तो आपको digestive system स्ट्रांग हो जाएगा और आप अच्छे से खाना पचेगा। दोस्तों, अक्सर हमें ये सुनने में आता है कि हर व्यक्ति का ये कॉमन प्रॉब्लम है कि हमारा digestion सिस्टम ठीक नहीं है, मेरा आज पचा नहीं, गैस हो रहा है, इत्यादि इत्यादि तरह तरह के प्रॉब्लम्स digestion से रिलेटेड आपको सुनने में आएगा। तो दोस्तों, मैं आज ऐसे पांच आसन लेकर के आया हूं जो कि यदि आप प्रतिदिन करें तो आपको digestive system स्ट्रांग हो जाएगा और आप अच्छे से खाना पचेगा। तो चलिए हम उसको दिखाते हैं कि कौन कौन से करते हैं। तो सबसे पहला आसन है Pawanmuktasana. इसके लिए आप जस्ट पीठ के बल पर आराम से लेट जाते हैं और अपने दोनों बारी बारी से दोनों पैरों को इस तरह से ऐसे क्लैप्स कर लेते हैं, मोड़ते हैं और पेट में दबाते हैं। श्वास छोड़ते हुए सर को ऊपर उठाते हैं और नाक को कोशिश करें घुटने से लगाने के लिए। इसी तरह से दूसरे पैर को भी करें और फिर क्या करें, दोनों पैरों को एक साथ में ऐसे क्लैप्स कर ले, फिर इस तरह से। तो ये पहला आसन हुआ। इसको आप तीन तीन बार करें, ठीक है। दूसरा है भुजंग आसन, बहुत शानदार और हर प्रॉब्लम में इसके समाधान इससे होता है। तो आप इस तरह से ऐसे लेट जाएं और इस तरह से ऐसे श्वास भरते हुए यहां पर आ जाएं। पीछे देखिए पैर मिले हुए हैं, श्वास छोड़े नीचे जाएं, श्वास ले और 10 सेकंड रुके यहां पर, होल्ड करें श्वास को, फिर नीचे आ जाएं। इसको एक क्रिया को 5 बार करें। इसको और थोड़ा सा एक और इंप्रूव कर देता हूं वैरायटी इसका। इसको यहां पर रख लें छाती के नीचे और फिर इस तरह से ऐसे करें। इसको भी 2 से 3 बार कर लें, ठीक है। तीसरा है <clears throat> अर्धमत्स्येंद्रासन। कैसे करते हैं? तो इसका सबसे सरल उपाय है, इस तरह से बैठ जाएं, दंडासन इसको हम कहते हैं। बाएं पैर को दाएं जांघ के नीचे, दाहिना पैर को बाएं जांघ घुटने के पार कर लीजिए और इस तरह से हाथ पीछे कर लीजिए, ऐसे उठाइए, फिर इसको ऐसे कर लीजिए, पीछे घूम जाइए। इससे आपको पेट पर प्रेशर पड़ रहा है।
यही प्रक्रिया फिर दूसरे तरफ से करना है। दाहिना पैर को नीचे इधर इस तरह से करें, फिर इसको दूसरे तरफ कर लें, ऐसे करें। देखिए कितने अच्छे ढंग से बॉडी ट्विस्ट हो रहा है, पेट पर प्रेशर पड़ रहा है। इसको भी आप तीन तीन बार करें, ठीक है। चौथा आसन है धनुरासन। यहां पर 10 सेकंड तक रुकें, तीन चक्र इसको करें। और पांचवा है Paschimottanasana, सबसे आसान। ऐसे बैठ जाएं और इस तरह से ऐसे हाथ लेकर के ऐसे लेके जाएं, श्वास छोड़े, फिर इस तरह से यहां पर इस पोजीशन में आकर के आप 30 सेकंड रुके। इस तरह से इसको 3 टू 5 चक्र इसको भी करें। तो ये पांच आपको ब्यूटीफुल आसन और स्पेशल आसन फॉर डाइजेस्टिव इंप्रूवमेंट। तो दोस्तों, और विशेष रूप से इसके बारे में अलग जानना है तो आप मेरा योगा क्लासेस ज्वाइन करिए। एलिट योगा क्लासेस मेरा डेली मॉर्निंग में ऑनलाइन क्लासेस चलते हैं, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। बहुत सारे आसनों के एक संग्रह आपके सामने हो जाएगा और हर बीमारी का समस्या का समाधान भी मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्ते, फिर मिलेंगे।